फैलते संक्रमण के बीच राजधानी दिल्ली से एक अच्छी खबर सामने आ रही है। कोरोना के घटते आंकड़ों को देखते हुए सीएम केजरीवाल ने लॉकडाउन हटाने की प्रक्रिया शुरू करने की घोषणा कर दी है, जिस खुशखबरी से दिल्ली वालों ने थोड़ी राहत की सांस ली है। बता दें कि केजरीवाल ने प्रेस रिलीज जारी कर कहा है कि बड़ी मेहनत से कोरोना पर काबू पाया गया है, लेकिन फिर भी हमने अभी पूरी लड़ाई नहीं जीती है। इसी के साथ ही सीएम ने अनलॉक प्रक्रिया के बारे में जानकारी देते हुए बताया कि हम राजधानी में लॉकडाउन को धीरे-धीरे खोलेंगे, जिसकी शुरुआत समाज के गरीब तबके, मजदूर और प्रवासियों को ध्यान में रखते हुए की जाएगी। साथ ही केजरीवाल ने कहा कि वे हफ्ता दर हफ्ता जनता और एक्सपर्ट की राय लेकर लॉकडाउन को खोलने की प्रक्रिया जारी रखेंगे। लेकिन साथ में ही उन्होंने इस बात की ओर भी इशारा किया कि अगर इस दौरान फिर से कोरोना के केस बढ़ते हैं तो अनलॉक की प्रक्रिया को बीच में ही रोका जा सकता है, जिसको ध्यान में रखते हुए सीएम केजरीवाल ने लोगों से कोरोना संबंधी जरूरी एहतियात का पालन करने की अपील की है। साथ ही उन्होंने दिल्ली की जनता को संबोधित करते हुए कहा कि अभी जब तक जरूरत ना हो घर से बाहर ना निकलें। इस नाजुक समय में हम सभी को बहुत गंभीरता से आचरण करना है। वहीं राजधानी में अनलॉक के मद्देनजर सोमवार से कंस्ट्रक्शन और फैक्ट्रियों की गतिविधियों को फिर से चालू करने का आदेश दे दिया गया है, जिसके बाद अगले एक हफ्ते के लिए यह दोनों सेक्टर खुले रहेंगे। दिल्ली में कोरोना आंकड़ों को देखा जाए तो यहाँ पिछले 24 घंटों में एक हज़ार बहत्तर नए मामले सामने आए हैं। इससे पहले राजधानी में एक हज़ार चार सौ इक्यानवे केस दर्ज किए गए थे, लेकिन बढ़ते दिनों के साथ यहाँ संक्रमण दर में कमी देखने को मिल रही है, जो कि दिल्ली वासियों के लिए एक अच्छी खबर है। वहीं पूरे देश में कोरोना संक्रमित आंकड़ों की बात करें तो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी नए आंकड़ों के अनुसार इस महीने दूसरी बार 24 घंटे में 2 लाख से कम यानी एक लाख छियासी हजार तीन सौ चौंसठ नए मामले सामने आए हैं, जिसके बाद संक्रमितों की संख्या बढ़कर दो करोड़ पिछहत्तर लाख पचपन हजार चार सौ संतावन हो गई है। बता दें कि देश में 44 दिन के बाद कोविड के इतने कम नए मामले सामने आए हैं। वहीं इस संक्रमण के चलते 3660 और लोगों की मौत होने से मृत्यु का ये आंकड़ा बढ़कर तीन लाख अठारह हजार आठ सौ पंचानवे पर पहुंच गया।